नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में एक ऐसे स्टॉक को डिस्कस करेंगे जो कभी 950 2000 के हाई पे ट्रेड कर रहा था, लगभग लगभग 1950 1950 रुपये, और इस समय वो स्टॉक 500 पे है। एक बड़े कंसोलिडेट को ब्रेकआउट करा है, आरबीआई के तरफ से एक बड़ी अप्रूवल मिली है। अगर आप उस स्टॉक के नाम कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं तो श्योरली शेयर करें, जिससे पता चलेगा कि एक्टिवली बाजार में कितना पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जी हाँ, वो स्टॉक कोई दूसरा नहीं, बिल्कुल वो स्टॉक वही है जो आप समझ रहे हैं। नहीं भी समझ रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, वो स्टॉक है PayTM। PayTM को आरबीआई के तरफ से अप्रूवल मिला है एफडीआई इन्वेस्टमेंट को लेकर के। PayTM एग्रीगेट, जो पेमेंट एग्रीगेट बिजनेस है उसमें लगभग 50 करोड़ के इन्वेस्टमेंट को लेकर के, जिसके कारण PayTM आज 10% की तेजी पे दिखा। एक बड़े कंसोलिडेट जोन को ब्रेकआउट करा। 8 फरवरी के कंसोलिडेट डाउन ट्रेंड के बाद ये पहली बार ऐसा हुआ कि 500 के ऊपर की क्लोजिंग दिखी। अब पोटेंशियल ये स्टॉक जो है यहां से 900 1200 तक के लेवल्स को दिख सकता है। ये खबर राउटर्स के हवाले से आते दिखा, तो थोड़ा इसको इन डेप्थ समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करें। कल मैं दो तीन ऐसा स्टॉक बताऊंगा जिसमें शॉर्ट टर्म के लिए आपको कॉशन बरतने चाहिए। अगर हमारा कंटेंट पसंद आता है तो जो भी आपके रिलेटिव, फ्रेंड्स, कलीग्स, कजिन, जो भी नोन आपका ट्रेडिंग कम्युनिटी को रिलेट करता है उस तक ये चैनल को शेयर करेंगे, प्रीमियम टेलीग्राम को शेयर करेंगे और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, क्योंकि हर एक वीडियो लर्निंग के पर्पज से ही होता है और कोशिश करता हूं कि कुछ ना कुछ आप लर्निंग करें। रिसेंट के जो सजेशन रहे, HDFC लाइफ रहा, टाटा मोटर्स रहे, इसके बाद इंडिगो पेंट रहा, लक्स इंडस्ट्री रहा, सभी आउट परफॉर्म करते दिखे। और आगे भी जो मुझे बेस्ट पोटेंशियल स्टॉक दिखेगा वो मैं आप तक शेयर करता रहूंगा। तो स्क्रीनर के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं क्या न्यूज है, क्या ट्रेंड दिख रहा है। सबसे पहले यहां देखेंगे तो आप पाएंगे कि आज इस स्टॉक में अपर सर्किट लगते हुए दिखा है, 10% की तेजी दिखी है। ये तेजी क्यों दिखी, इसको समझना सबसे इंपोर्टेंट है। तो यहां मैं आपको दिखाऊं कि PayTM को जो है यहां देखेंगे एफडीआई यानी फॉरेन फॉरेन एफडीआई यानी फॉरेन डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट। यहां मैं एक बार आपको एफडीआई का फुल फॉर्म भी दिखा देता हूं। यहां देखेंगे एफडीआई फुल फॉर्म, यहां देखेंगे एफडीआई इन्वेस्टमेंट, फॉरेन डोमेस्टिक नहीं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जिसमें विदेश का कोई इंडिविजुअल हो, कोई कंपनी हो, कोई गवर्नमेंट हो, जो भी निवेश होता है उसको एफडीआई इन्वेस्टमेंट माना जाता है। यहां देखेंगे it is a business decision by an investor, company और a government from one country to acquire a significant stake in foreign company और प्रोजेक्ट। जब किसी दूसरे देश से कोई व्यक्ति हो, इन्वेस्टर हो, कोई कंपनी हो, कोई गवर्नमेंट हो, उसका किया गया निवेश एफडीआई इन्वेस्टमेंट माना जाता है। और यहां देखेंगे तो फॉरेन इन्वेस्टर का ही जो मेनली स्टेक है, मेनली रेगुलेशन के थ्रू देखेंगे तो मेनली स्टेक यानी जो बड़े हिस्सेदारी है वो एफआईआई के पास ही है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास ही है। तो यहाँ एफडीआई यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के प्रपोजल को पेमेंट एग्रीगेटर के बिजनेस के लिए गवर्नमेंट का अप्रूवल मिला। ये इन्वेस्टमेंट कितने का है? तो ये इन्वेस्टमेंट है 50 करोड़ का, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और आगे देखेंगे पेटीएम आरबीआई को अप्रोच कर सकता है पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए और सेंट्रल बैंक इसको इवेल्युएट करेगी। इसी न्यूज को मैं आपको यहां दिखाऊं तो यहां देखेंगे कि 197 जो कि पेटीएम की पेरेंट कंपनी है, मतलब पेटीएम ही है, वो आज 10% चढ़ा है, अपर सर्किट गया है। क्यों गया है? पहली बार 500 के लेवल को टच करा 8 फरवरी के बाद, क्योंकि रॉयटर्स के तरफ से एक रिपोर्ट आया है कि finance minister officially suggested that Paytm has received approval from government for its 50 crore investment in a key subsidiary, जो कि पेमेंट एग्रीगेटर को लेकर के है। ये न्यूज आते दिखी और इसके बाद ये एक बड़ा ट्रेंड दिखा है। The approval which was stuck for a month due to the Paytm link to China would remove the main stumbling block to unit. China के लिंकेज हमने देखे जिसके कारण ये बहुत दिन से स्टक था, बहुत महीने से स्टक था। फाइनली ये अप्रूवल एफडीआई इन्वेस्टमेंट को लेकर के मिला है और जिसके बाद आज इस स्टॉक में 1 करोड़ के वॉल्यूम के साथ अपर सर्किट दिखा। और यहां देखेंगे 1 crore is a higher volume, क्योंकि नॉमिनल वॉल्यूम 20 लाख के ही दिखे हैं, 5 टाइम्स है, कभी-कभी ये 1 करोड़ के ऊपर गया है। और इस समय इस स्टॉक के थोड़ा चार्ट को देखें तो जब ये स्टॉक गिरा था 764 से वन साइडेड डाउन ट्रेंड रहा, तब इस स्टॉक ने ये वाला 320 के levels 1 2 3 4 5, 5 time support लिया और ऊपर का जो रेजिस्टेंस था यहां देखेंगे ये पूरा कंसोलिडेट जोन था, ये पूरा क्या था, कंसोलिडेट जोन था। इस कंसोलिडेट जोन को हायर वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट करा है। इस समय जो हमारे लिए स्टॉप लॉस या वीकनेस होना चाहिए वो 444, यानी ये 444 के नीचे गया तभी वीक होगा। यहाँ एक कंसोलिडेट जोन ब्रेकआउट हुआ है तो पहला टारगेट जो हमारा दिखना चाहिए वो तो बड़ा छोटा ही है, या यहां से थोड़ा ट्रेंड रिवर्स करने के बाद कंटिन्यू कर सकता है। ये एक रेजिस्टेंस है, यानी 525 पहला टारगेट होना चाहिए और इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो दूसरा टारगेट नियर अराउंड 750 का दिखेगा और 750 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो पोटेंशियली जो है 922 से लेकर के 1000, 922 से लेकर के 1000 और वीकनेस क्या है 444। तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए ये एक पोटेंशियल ट्रेंड दिख रहा है। तो आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.